नमस्कार, आदाब, NewsClick में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे Madhya Pradesh के Vyapam Scam के बारे में और इस विषय में हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है प्रशांत पाण्डेय जी, जो इस पूरे मामले में व्हिसलब्लोअर थे। हमारे स्टूडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत। तो अ, पहला सवाल तो यही कि 10 साल हो गए लगभग इस पूरे स्कैम को सामने आए, इसमें इतनी सारी एफ I Rs हुई, इतनी सारी मौतें हुई, जो कि एक बहुत ही विशिष्ट घटना रही कि अ, लगभग 50 से ज़्यादा लोगों की अ, बहुत ही अ, संदिग्ध परिस्थितियों में अ, मौत हुई है इस पूरे स्कैम में। लेकिन आज जब हम देख रहे हैं इसके बारे में तो लगता है जैसे सब लोग इस स्कैम को भुला चुके हैं। तो आपको क्यों लगता है कि ये क्या हुआ क्या इस 10 साल में पूरा?
जैसा कि आपने बोला 10 साल हो गए हैं, डेफिनेटली स्कैम की शुरुआत हुए 10 साल हो गए होंगे, बट 2013 में इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई जो इनिशिएट हुई इंदौर पुलिस से। इंदौर पुलिस ने एक प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट की which was technically very weak. उन्होंने बहुत सारी गलतियाँ की, बहुत सारे, in fact if in another word we can say, जो एविडेंस जिस तरीके से कलेक्ट करना थे वो उस तरीके से कलेक्ट नहीं हुए, एग्जिबिट्स के साथ छेड़छाड़ हुई, उसकी कोई चेन ऑफ कस्टडी उन्होंने मेंटेन नहीं की। तो देखा जाए तो जो प्राइमरी इन्वेस्टिगेशन होती है वो किसी भी केस के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, और अगर उसमें ये जब कोई सेंसिटिव एविडेंस होते हैं उनके साथ या एग्जिबिट्स के साथ अगर शुरुआत में ही कोई छेड़छाड़ हो जाए तो बहुत मुश्किल हो जाता है आगे नेक्स्ट एजेंसीज़ के लिए उस केस को प्रॉपरली इन्वेस्टिगेट कर पाना। और यही इस केस में हुआ कि इंदौर पुलिस ने जो गलतियां की ड्यू टू their incompetency और लैक ऑफ नॉलेज और इंटेंशन इंटेंशनली या कोई मोटिव्स रहे होंगे उसकी वजह से, फिर 2013 में जब ये केस रजिस्टर हुआ बाय इंदौर पुलिस तो एक्चुअली पाँच साल हुए इस इन्वेस्टिगेशन को स्टार्ट हुए। Then it moves to crime branch Indore, then it moves to STF, then it moves to CBI finally. और इतने समय से CBI इन्वेस्टिगेशन कर रही है। एसटीएफ ने भी बहुत अच्छी इन्वेस्टिगेशन की थी, इसमें कोई दो राय नहीं है। एसटीएफ ने अपनी तरफ से जो कर सकते थे वो वो सारी कोशिशें की, बहुत सारे मिन, कुछ मिनिस्टर्स को अरेस्ट किया, ब्यूरोक्रेट्स को अरेस्ट किया, उनको जेल भेजा, पर उसके बावजूद भी इन्वेस्टिगेशन में एक लैकुना शुरू से बना रहा और वो आज भी बना हुआ है। इट देखिए, पूरे ढाई सौ केसेस एफआईआर बेस्ड हैं एक हार्ड डिस्क के ऊपर, जो हार्ड डिस्क एक जो हमारे प्रिंसिपल सिस्टम एनालिस्ट थे Vyapam के, उनके सिस्टम से रिकवर हुई थी। अब उस हार्ड डिस्क को जब रिट्रीव किया गया तो मेरा ऐसा मानना है कि उसकी विश्वसनीयता ख़त्म कर दी गई। इलेक्ट्रॉनिक डेटा को रखने के लिए उसकी हैश वैल्यू जनरेट की जाती है और उसका एक वैल्यूज़ सिग्नेचर हो जाते हैं, डिजिटल सिग्नेचर्स that establish कि इसके बाद इसमें कोई चेंज नहीं हो सकता।
तो वो शुरू के 10 दिन 15 दिन तक ना तो उस हार्ड डिस्क को किसी ने सिक्योर किया, ना उसकी कोई चेन ऑफ कस्टडी रही, ना it it moves from places to places to places to places. There are so many things which should be noticed, which should be taken care of, और वो ठीक से नहीं ले पा रही हैं क्योंकि all these things are linking to the top bosses, to the kingpins.
तो एसटीएफ के साथ काम कर रहे थे, आपको एसटीएफ ने हायर किया, लेकिन अ, आप उस थोड़ा सा घटनाक्रम के बारे में बताएँ कि कैसे आप ही को अल, मतलब फिर से एक आरोप लगाने लगे आपके ऊपर ही।
Actually नहीं, actually they arrested me in clear words we say, हाँ, yes exactly.
ji ji. अगस्त हाँ, 2014।
What actually happens is while when I was working with STF, तो एक धारणा बनने लगी वहाँ पे लोगों की कि चूँकि I was in close touch with ADG, जो टॉप बॉसेस हैं एसटीएफ के रहे थे, उनको फिर मैंने बहुत सारी चीज़ें ऑफ the record उनको करके दी, चीज़ें निकाल के दी। जैसे 2000, you have to go a little back for that, कि 2013 में एक इनकम टैक्स की इन्वेस्टिगेशन हुई थी, इनकम टैक्स की सर्च हुई थी। It was considered as the most high tech search till that time in Madhya Pradesh, in fact in India. I was the one who was taking care of technical part in that search. वो सर्च जिन लोगों के ऊपर हुई थी वो Vyapam में एक एक्यूज हैं जो माइनिंग बैरन है सुधीर शर्मा, उसके यहाँ हमने सर्च की थी, थी इस घटनाक्रम के शुरू होने के डेढ़ साल पहले। So during that tenure what actually happens, जो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर होती है इनकम टैक्स की, I came to know about so many facts about that guy. तो देखा जाए तो 2013 में I knew कि ये कुछ हैंकी पैंकी चल रहा है that fellow, पर चूँकि उस समय मेरा फोकस फाइनेंशियल चीज़ों को कैच करने का था तो that was not my part of interest at that moment of time. Fortunately I had that data. जैसे करीब 6000 टेक्स्ट मैसेजेस थे उस समय सुधीर शर्मा के पास। 6000 में से कई सौ टेक्स्ट मैसेजेस थे जिसमें क्लियर कट रोल नंबर्स लिखे हुए थे लोगों के, पैसे देना लेना, भैया मेरा स्टूडेंट है ये, इसको एडमिशन कराना है। Then he forward the same text to the concerning authority, Vyapam के जो पंकज त्रिवेदी है या बाकी लोगों को उसने ट्रांसफ़र किया। फिर उन लोगों का thank you message आया कि my son got selected और ये और वो। So it was an entire story in those messages as well. Then coming on to the mails, तो उसके मेल्स थे, मेल्स में जिसने उसने प्रमोट किया था कुछ लोगों को, उसी में एक मेल था कि पंकज त्रिवेदी को आप सिस्टम एनालिस्ट बना दीजिए, उसके लिए मेल किया। He was also closely associated with Laxmikant Sharma who was technical education minister at that moment of time. और चूँकि लिंक्ड थी इनकम टैक्स की सर्च तो उसकी भी बहुत सारा डेटा था, तो that was the part I was already aware about.
When I was working with STF, I share that data with the chief of STF कि sir I already has this data. What exactly happens कि उनके कोई बैचमेट रहे होंगे जिनसे मेरी बात हुई उस दौरान और उन्होंने बताया कि Prashant, you are aware about this this same fellow, so you might be helpful in this in his investigation as well. He is considered to be a very honest man, uh, the chief of STF, Sudhir Shahi, और I really appreciate him. Till now, even I never claimed that he is the one who actually did anything wrong in that. But it happens sometimes when you cannot move against the boss. मेरे को ऐसा लगता है कि कहीं कहीं ना कहीं उनके ऊपर भी बहुत सारा प्रेशर रहा जिसकी वजह से बहुत सारी चीज़ें नहीं कर पाए। तो वो इन्वेस्टिगेशन में जब वो चीज़ें मैंने उनके साथ शेयर करी तो during that time so many people inside the system knows about कि there is he is the one who is giving so many information, incriminating information uh, to ADG. ADG sir was working so hard that he moves from small bureaucrat to larger one, then to minister. तो एक्चुअली जब वो मिनिस्टर को अरेस्ट करने जा रहे थे तो definitely the chief minister didn't want कि यार मेरी मिनिस्ट्री, मेरी कैबिनेट में से किसी को अरेस्ट करो। So he was actually against him. What happens is, from the uh, intelligence department of the state, I know uh, some good officers who tipped me off the same thing that Prashant, we are here that you are the man who is supplying information to ADG against the chief minister. This is the overall phrase they made out of me. So they thought that I am the one who is actually helping him against the chief minister. So what actually happens is कि STF और MP पुलिस दोनों अलग-अलग हो गई। एक स्टेट की पुलिस होती है which is which was working directly under the uh, command of chief minister and home minister rest, and another one is STF, क्योंकि STF was dead honest and he was till that time the court also supported them. The court, High Court of Madhya Pradesh passed an order कि आप you cannot uh, any make any transfer from STF outside the place or like that. So they felt like कि he is the man who is actually uh, affecting us. सबसे ज़्यादा नुकसान हमको इस आदमी से हो रहा है और इसको बीच में से हटाना ज़रूरी है। That was the reason मेरा फ़ोन जो था उस वक्त आ, आज फॉर्चुनेटली मेरे पास वो मेल्स के रिकॉर्ड हैं जो मेल्स नोडल ऑफिसर को की गई, मेरे फ़ोन का इलीगल इंटरसेप्शन लिया गया, जबकि till that time I was not culprit nor had any FIR against me. तो आ, इलीगल इंटरसेप्शन लिया गया और मैं जब एसटीएफ के पुलिस स्टेशन से बाहर आ रहा था after working for around five six hours, some peoples from MP police just arrested me at that moment itself from outside a hotel I was staying there in Bhopal, क्योंकि मेरा घर इंदौर में है और मैं भोपाल में उस वक्त था। So this is how it comes that they arrested me without any charges, without anything, and all they wanted to know is कि आपने एडीजी को क्या-क्या इन्फॉर्मेशन दी वो सारी हमको बताओ।
अ, आपने जैसे बताया कि आपको अरेस्ट किया गया और तो आपको कितना समय अ, जेल में बिताना पड़ा या और इसके साथ ही आपकी अ, पत्नी पर भी कुछ आरोप लगे कि उनके पास कुछ कुछ कैश था और ये सारी चीज़ें, इन तमाम आरोपों के बारे में थोड़ा बताएँ।
ये दोनों अलग-अलग बातें हैं। Let me explain one by one. पहली चीज़ तो आ, दो दिन के लिए पुलिस रिमांड और उसके बाद तकरीबन चार दिन मुझे जेल में रहना पड़ा। Although the state wanted me to live in prison for rest of my life, but fortunately S T F come up and supported at that moment of time. जब एस टी एफ के कुछ ऑफिसर्स ने कोर्ट में आके जज को ये बयान दिया कि नहीं sir, he was working with us at the moment when he these people got arrested, and because of them only, and, and of course the truth matters, I got bail instantly, which the government never wanted to. In fact, वो बेल कैसे हुई इस चीज़ की भी इन्वेस्टिगेशन Madhya Pradesh पुलिस में हुई। Now coming on to the second question you asked me कि मेरी वाइफ के साथ कुछ cash. So basically that was a cash which, which we collected, we have withdrawn from a bank a day earlier, and then we were supposed to deposit that in another account of my wife. Actually it was just like कि एक अकाउंट से निकाल के पैसे और दूसरे अकाउंट में जमा करने जा रहे थे। It was Saturday, bank जल्दी बंद हो गया था। अब आप ये सोचिए कि she has also got security personnels with her, दो सिक्योरिटी गार्ड उसके साथ भी होते हैं ट्वेंटी फोर सेवन। आरोप ये लगा कि हवाला के पैसे थे, she was operating hawala money. How is it possible that a lady who is working in a office can operate a hawala money in presence of your own security guards? Technique आप, आप देखिए कि प्रैक्टिकली कैसे पॉसिबल हो सकता है। कुछ, कुछ baseless sort of allegation they, they put up against that, and they, they, they mean to detain her for, but fortunately it didn't happen. Everything was well, it was duly on record and we presented all those records. But till that time they got the news clippings to come up and it is still there.
तो अम, एक जो इस चीज़ में है जिस जैसे आपने हार्ड डिस्क का बात की, उसके बाद एक एक्सेल शीट बनाई गई और जिसमें कहते हैं कि बहुत मतलब वो एक्सेल sheet थी, तो उनमें अ, आप बता सकते हैं कि कौन से जो बहुत ही अ, कुछ एक नाम जो बहुत ही ताकतवर रहे हों, जिनसे कि जिनकी वजह से सर
बनाया कुछ नहीं गया, every, everything was there on already on record. हाँ, देखिए, जितना मैं समझ पाया हूँ उसमें सीएम का नाम था, उसके अलावा minister one, minister two, minister three ऐसे करके अलग-अलग नाम थे जो ऑफ कोर्स कोडेड थे क्योंकि नाम नहीं था मिनिस्टर्स का। Later we find the text messages were sent from one mobile to another, landed to the person close to CM. उसका रोल नंबर, प्रेमलता पांडे शायद नाम था उसका, उसका roll number travels to CM and then it, she got selected and everything happened. So that is how it is connected. पर सब चीज़ों को, सारी कड़ियों को जोड़ के प्रॉपरली जिस तरीके से इन्वेस्टिगेट करना था उस तरीके से नहीं हो पाई, मेरा ऐसा मानना है। और अनफॉर्चुनेटली CBI ने भी उन चीज़ों को कनेक्ट नहीं किया या एडमिट नहीं किया या नहीं ले पाई आज तक।
अ, आपने CBI की बात की तो अ, अब मतलब CBI देश की सबसे बड़ी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है, तो इसमें आपको लगता है कि CBI ने अपनी तरफ से अ, कोशिश नहीं की या उसको उस पर दबाव रहा?
मे-, देखा जाए तो मेरी जीत उसी दिन हो गई थी जब मैं सुप्रीम कोर्ट को ये कन्विंस कर पाया था कि सर ये इन्वेस्टिगेशन जिस तरीके से होना चाहिए थी उस तरीके से नहीं हुई है और it should be move to, uh, CBI. And court was convinced on those grounds and they transferred the investigation to CBI. उस समय I had very high hopes from CBI, at least CBI will, uh, tech, legally register FIR against the peoples who, who made the law and lots of mistakes during the investigation in Indore police. Uh, assure करना चाहिए था कि क्यों टेम्परिंग को अलाउ किया गया, क्यों ऐसी सिचुएशंस बनाई गई कि आप सारी चीज़ें कर पाओ। बट अनफॉर्चुनेटली जो आज, आज CBI का सच सामने आ रहा है तो ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं they were also under pressure और some sort of, uh, favours they wanted to make towards, uh, some person.
जहाँ CBI की बात आती है तो अभी जो ख़ासतौर से CBI में अभी मौजूदा हालत में जो चल रहा है उसमें आपको लगता है कि Rakesh Asthana का इस Vyapam घोटाले की जांच को कमज़ोर करने में कुछ हाथ था?
देखिए, डायरेक्टली तो I don't have any such evidence कि इसमें कुछ होगा, बट इनडायरेक्टली ये ज़रूर लगता है कि कहीं ना कहीं he was the one who was close to the system, who was close to the government, and he might have supported the state government for this cause, for this case specifically, to get the clean chit out of it, which is practically or legally not possible at all.
एक चीज़ और है कि आप पहले तो आप सरकार के साथ ही काम कर रहे थे क्योंकि एसटीएफ के साथ आप काम कर रहे थे।
जी हाँ, मैं पिछले 10 साल, करीब 10-15 साल से मैं I was working for lots of law enforcement agencies, income tax department and many other departments.
जी, और उसके बाद अब आप एकदम पलट गए हैं, तो एक तरफ ये भी कुछ लोगों की आ रही है कि आप कांग्रेस के बहुत करीब हो गए हैं, इसमें आप क्या कहेंगे?
देखिए, एक सिंपल सी बात है, मेरा देखा जाए तो मेरा बहुत नुकसान हुआ है, मेरा इतना अच्छा कैरियर सब कुछ डिस्ट्रॉय हो गया इस सारी चीज़ों के बाद। पर एक सेटिस्फेक्शन ये है कि कम से कम सच के साथ खड़ा रहा। दूसरा, उस वक्त जब मेरे साथ कोई नहीं था, जब पूरा स्टेट मेरे अगेंस्ट था, उस वक्त दिग्विजय सिंह जी ने इनिशिएट किया, विवेक तनखा ने, कपिल सिब्बल ने मुझे सपोर्ट किया। टेक्निकली जुडिशरी में there was no other man other than him who could actually support me. शायद मैं बात भी नहीं कर रहा होता अगर इन लोगों ने सपोर्ट नहीं किया होता। There was so many attempts to before my after my life. So अगर उन्होंने मुझे उस वक्त सपोर्ट किया जब मुझे सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी, अगर मेरे किसी काम करने से कांग्रेस को थोड़ा सा फ़ायदा हो जाता है उनके पॉलिटिकल मोटिव्स में या जो भी उनका सोच हो, तो मुझे क्यों एतराज़ होना चाहिए उस पर? What is the point about that? It's not about give and take, or it's not about that I am paid by Congress. There is absolutely no connection like that. I haven't got a single penny from Congress for taking this cause up.
आपको इस पूरे <clears throat> घटनाक्रम की वजह से आपको इंदौर से दिल्ली शिफ्ट भी होना पड़ा। खैर, अभी जो एकदम हालिया जो चीज़ आई है इसमें कि राहुल गांधी पर Shivraj Singh Chouhan कह रहे हैं कि हम मानहानि का दावा करेंगे क्योंकि उन, उन्हें उनके बेटे को
That is, that is a fake, uh, sort of thing, because actually he was, as far as I understand today, it was just a confusion.
Hmm.
Actually Chhattisgarh के सीएम के बेटे का नाम किसी पनामा पेपर्स में है।
हाँ, वो Panama papers के लिए राहुल Gandhi ने माफी मांग ली है।
He might wanted, हाँ, he might, he might wanted to say, uh, Chhattisgarh CM, but in confusion he might have said कि Shivraj Singh Chouhan के लिए बोल गए वो। So it was just a slip of tongue और misunderstanding little, I, I believe so. तो अब मानहानि का दावा इनका करना है तो वो तो that's fashion nowadays to do, मानहानि का दावा कर देंगे।
तो आखिरी सवाल ये रहेगा कि अब Madhya Pradesh में चुनाव होने जा रहे हैं और ये इतना बड़ा स्कैम है जो कि सिर्फ दरअसल स्कैम नहीं है, ये दरअसल आपने लोगों की ज़िंदगियों के साथ खेला है। तो ये आपको लगता है कि वहाँ एक मुद्दा रहेगा ही Madhya Pradesh चुनावों में?
देखिए, ये तो कांग्रेस के ऊपर है, वो उस चीज़ को मुद्दा बनाते हैं नहीं बनाते हैं। मेरे को ऐसा लगता है कि they are trying their level best to make it a proper मुद्दा। आप मुद्दा बनाने की कोशिश कर रहे हैं वो, पर ultimately it's political, all political. और पॉलिटिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से वो लोग क्या करते हैं उससे मुझे कोई बहुत ज़्यादा कंसर्न नहीं है, क्योंकि I am not a political animal at all. ना मेरा कोई पॉलिटिकल मोटिव्स है, ना मेरा कोई पॉलिटिकल इंटरेस्ट अभी तक तो है। So let's see, but at least people of Madhya Pradesh should understand. Madhya Pradesh के हर आदमी को पता है कि उसने क्या खोया है, उसके बच्चों को, वहाँ के लोगों को। मतलब आप, आप सोचिए कि the future of young bright students, they the, the government, the system spoiled the entire system. Ultimately it is not possible. ये पॉसिबल नहीं है कि सरकार को पता ही नहीं है और उसके नाक के नीचे इतनी सारी चीज़ें चल रही हैं, वो भी तब जबकि उसके मंत्री, उसके लोग, उसके ब्यूरोक्रेट सब उसमें इन्वॉल्व हैं। और आज ये आश्चर्य होता है कि आप देखिए बेशर्मों की तरह कैसे कवर अप करने में लगे हुए हैं। I am not an accused or anything in Vyapam. I have no direct connection with Vyapam board, ना मेरा कोई एडमिशन है, ना कोई लेना देना है। बट they said कि उन्होंने मेरे ऊपर ये आरोप लगाया, एफआईआर भी रजिस्टर हो गई है आज, कि मैंने कोर्ट को गुमराह किया, जबकि there were absolutely nothing like that. अगर ये किसी को तय करना है तो ये कोर्ट तय करेगी, ना कि वो तय करेंगे, और उनकी एक एप्लीकेशन पे एफआईआर भी रजिस्टर हो जाती है।
चलिए, हमारे साथ ये Vyapam Scam के बारे में इतनी बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। उम्मीद है कि ये स्कैम जिस तरीके से इसकी जांच होनी चाहिए वो आगे हो। NewsClick देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।